नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो हीटी वी नाक से खूनाना देश सकता है इन गंबीर बीमारियों का संकेत नाक से खूनाने की समस्याओं का नुप्सीर कहा जाता है यह एक आम समस्या है जो किसी भी विक्ती को हो सकती है या आम तोर पर नाग के अंदर की ब्लेड वेजल्स को फटने के कारण होती है या समस्या हर उम्र के विक्ति को प्रबावित कर सकती है खराब खानपान भी इस समस्या का कारण हो सकता है आईसे में इसका समय रहते इलाज ना कराने से शरीर में कई बीमारिया पैदा हो सकती है नाग से खोन आने पर होने वाली बीमारिया हाई ब्लेड प्रेशर हाई ब्लेड प्रेशर नाग की ब्लेड वेजल्स पर दबाव डालता है जिससे वे कमजोर होकर फट सकती है इसके कारण रक्तश्राव को भी होनी की संभावना बढ़ जाती है हिमोफीलिया हिमोफीलिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें खून के तक्के बनने में समस्या होती है इसके कारण नाक से खून आने को रोकना मुश्किल हो जाती है हीमोपीलिया वाले लोगों में नाक से खून आने की संभावना ज्यादा देखने को मिलती है क्रोनिक लिवर डिसीज क्रोनिक लिवर डिसीज नाक से खून आने सहे कई तरह की समस्याओं का कारण बन सकता है यह डिसिस खून के तक्के बनने की प्रिक्रिया को प्रबावित करता है जिससे नाक से खून आने की संभावना बढ़ जाती है इट्रो स्केलारसिस एक आईसी स्थिती है जिसमें धामलिया में प्लाक जमा हो जाता है यह एक जिपचिपा पदाध होता है जिससे कweder ustedes वसा और अन्यपदाध होते है यह धामलिया को सक्त और संकीन बना सकता है जिससे रक्त प्रवा कम हो जाता है High blood pressure नाग से खून आने का कारण बन सकता है नेजल टियूमर नाग से खून आने का एक आम कारण है यह टियूमर रक्तवाहकों को नुपसान पहुंचा सकता है जिससे रक्तशाव होने की संभावना काफी हद तक बढ़ सकती है नाग से खून आने के कारण नेंबर एक नाग से खून आने के कई कारण हो सकते हैं शुश्क हवा नाग के अंदर की जिल्ली के सूका और चीड़ चीड़ा बना सकती है जिससे ब्लेड वेजल्स फट सकते हैं नेंबर दो इसके अलावा नाग पर किसी तरह का दबाव या खिंचा होने पर भी ब्लेड वेजल्स के पटने की संभावना काफी हद तक बढ़ जाती हैं जिसके कारण ब्लीडिंग होती है नेंबर तीन एलेजी के कारण भी नाग के अंदर की जिल्ली में सुजन आ सकती है जिससे रत्शाव बढ़ सकता है नेंबर च्छाव नाग में किसी प्रकार की छोट लगने से भी रत्वाहिका ये फट सकती है कुछ दवाईया का सेवन नाग से खून आने का खत्रा बढ़ा सकती है बचाव यूमीडी फाइर का इस्तिमाल करने या नाग में सेलैन स्प्रे लगने से नाग को नम रखने में मदद मिलती है नेंबर दो एलर्जी होने पर इसका समय रहते इलाज कराने से नाग से खून आने के खत्रे को कम करने में मदद मिल सकती है नेंबर तीन नाक में खून आने पर आगे जूपने से ब्लेड को गले में बहने से रोपने में मदद मिलती है। नेमबर च्छार अंगूटे और तजनी से अपने नतूने को 10-15 मिनी तक दबाए रखने भी रक्तश्राव को रोका जा सकता है। नेमबर पांच नाक पर थंडी सिकाई करने से ब्लेड विजल्स को सिकडने और रक्तश्राव को कम करने में मदद मिल सकती है। यह लेट केवल सामानी जानकारी को प्रदान करता है इनको केवल सुझाओ के रूप मेले इस तरह कि किसी भी जानकारी पर अमल करने से पहले डॉक्टर की सालत जरूर करी धन्यवाद